नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे, क्योंकि दोस्तों कल ही chandrayaan-3 अपने मिशन को पूरा कर चुका है। तो दोस्तों खुशी का दिन है, इसमें कोई शक नहीं है। पूरे भारत के जितने नागरिक हैं सब लोग खुशी में हैं। दोस्तों आप भी कमेंट करके जरूर लिखेंगे भारत माता की जय, chandrayaan-3. तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करते हैं जो chandrayaan-3 का एक पार्ट है प्रज्ञान, जिसको रोवर बोला जाता है, उसको हम लोग इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों कि उसका क्या काम है। क्योंकि जो रॉकेट है दोस्तों वो अपना काम कर चुका है, वहां पे पहुंचा चुका है। अब बारी आता है जो आराम से कुर्सी लगा कर बैठा था ठाड़ से, प्रज्ञान, उसका काम है दोस्तों। क्योंकि प्रज्ञान को ही सारा कुछ सब कुछ अध्ययन करना है, रिसर्च करना है वहां पे उतर करके, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। पहले हमने कुछ फिगर बना रखा है दोस्तों, फिगर के थ्रू कुछ समझने का आप लोग कोशिश करेंगे। जैसे मान लेते देखिए ये है मून, ठीक है, ये है मून। मून को दो हिस्सों में बांट के पहले ये आ जाएगा आपका नॉर्थ और ये आ जाएगा आपका साउथ। साउथ आपके देखने के हिसाब से थोड़ा उल्टा लग रहा होगा, इसको साउथ होना चाहिए आपके हिसाब से और ये नॉर्थ होना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं दोस्तों, ये सब सही है। क्योंकि जैसे मान लेते देखिए अगर यहाँ पे आपका रहेगा क्या, यहाँ पे अगर मान लेते हैं अर्थ रहेगा, यानी अपनी धरती यहाँ पे रहेगा दोस्तों, तो यहाँ से जब हम लोग देखते हैं चंद्रमा को, यानी चंदा मामा को जो पार्ट हमको दिखाई देता है, जो पार्ट अपने नंगी आंखों से हम लोग देखते हैं चंद्रमा को, वही उसका नॉर्थ है, वो है लाइट, प्रकाश, उजाला। जहां पे चंद्रमा का उजाला है वो है नॉर्थ पार्ट। और जो दोस्तों साउथ, जो कभी हमको दिखा ही नहीं, वहां पे पूरी तरह से अंधेरा है, अंधेरा है, ठीक है, अंधकार है यहाँ पे, ये है आपका साउथ पार्ट, ठीक है दोस्तों। तो जो अपना चंद्रयान है दोस्तों, ये है आपका chandrayaan-3। chandrayaan-3 दोस्तों ये नॉर्थ में ना जाकर के ये कहाँ पे जाएगा आपका साउथ पार्ट में, साउथ पार्ट में, यानी जहां पे अब तक अंधेरा है और कोई नहीं पहुंच पाया है दोस्तों, वहीं पे चंद्रयान पहुंचा है, chandrayaan-3, ठीक है दोस्तों। अब इसके कुछ डाटा देखिए, यहाँ पे कुछ पॉइंट पहले ध्यान दीजिए दोस्तों, क्या लिखा है, चंद्रमा पर पहुंचने वाला भारत चौथा देश बन गया, ठीक है, भारत चौथा देश बन गया दोस्तों। अगला पॉइंट क्या है, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला देश कौन बना, भारत बना। अब दोनों में दोस्तों फर्क है, देखिए पूरा चंद्रमा है, चंद्रमा पर पहुंचने वाला सबसे पहला देश कौन था दोस्तों, वो था रसिया, वो था रसिया। दूसरा अमेरिका, तीसरा चाइना, चौथा इंडिया। यानी पूरे अगर देखेंगे चंद्रमा पर पहुंचने वाला चौथा देश कौन बना दोस्तों, वो है इंडिया, ठीक है, वो है इंडिया। लेकिन दक्षिणी ध्रुव पे, यानी जो ये तीन देश पहुंचे थे दोस्तों, वो नॉर्थ में पहुंचे थे, जहां पे प्रकाश उजाला लाइट है यहाँ पे पहुंचे थे, लेकिन साउथ में अब तक कोई नहीं पहुंचा था। तो भारत कहाँ पे पहुंचा, साउथ में। तो मेरे दोस्त इंडिया पहुंच गया यहाँ पे, तो पहला देश दुनिया का बन गया है इंडिया। इसीलिए कह रहे हैं कि कमेंट में आप जरूर लिखेंगे भारत माता की जय, झंडा भी लगा दीजिएगा, ठीक है, ताकि पता चले पूरे दुनिया को कि भारत क्या है, कि क्या चीज है, ठीक है।
अब यहाँ पे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों कि दो पॉइंट आप हमेशा सुन रहे होंगे, विक्रम और प्रज्ञान। तो विक्रम और प्रज्ञान के बारे में हम लोग यहाँ समझने की कोशिश करते हैं। पहले नाम देखिए दोस्तों कि आखिर ऐसा क्या रीजन है कि विक्रम रखा गया नाम और प्रज्ञान रखा गया। तो देखिए यहाँ पे देखिए जो लैंडर है दोस्तों, यानी जो चंद्रमा पे जाकर के चार पहियों वाला ठप से उतरा, उसका नाम है विक्रम, ठीक है, जिसको लैंडर बोला जाता है, यानी जो लैंड किया उसका नाम है विक्रम, ठीक है। विक्रम किसके नाम पे पड़ा है दोस्तों? जो भारत के अंतरिक्ष के जनक थे, भारत के अंतरिक्ष के जनक डॉक्टर विक्रम साराभाई, डॉक्टर विक्रम साराभाई के नाम से पड़ा है दोस्तों विक्रम, जो लैंडर है लैंड किया वहां पे, यानी जो पूरी तरह से आराम से वहां पे उतरा, ठीक है। और रोवर दोस्तों, रोवर का क्या काम है दोस्तों? प्रज्ञान में सॉरी जो लैंडर है उसमें आराम से बैठा है, ठाठ से कुर्सी लगा करके वो इंतजार कर रहा है, 1.5 महीना इंतजार किया कि अब वहां जब पहुंचेगा तब हम उतरेंगे। यानी इसका क्या काम है, वहां पे पहुंच गया है, अब ये काम क्या करेगा, उतरेगा, ठीक है। रोवर उतरेगा, उसका नाम है प्रज्ञान, ठीक है। प्रज्ञान का क्या मतलब है दोस्तों, जो isro के वैज्ञानिक थे इसका नाम रखा गया है उन्होंने, वो वैज्ञानिकों ने रखा है। प्रज्ञान का मतलब होता है बुद्धिमत्ता, विजडम, ठीक है। यानी प्रज्ञान जो है अपने बुद्धि से चंद्रमा पर रिसर्च करेगा, अपने डाटा इकट्ठा करेगा और रोवर को देगा, विक्रम को देगा। विक्रम सीधे इस धरती पे यानी पृथ्वी पे isro के एजेंसी में भेज देगा। तो इससे क्या समझ में आ रहा है दोस्तों कि जो लैंडर यानी विक्रम वहां पे उतरा है और उस विक्रम में से रोवर उतरेगा जिसका नाम है प्रज्ञान। प्रज्ञान एक दिन तक पूरा घूमेगा वहां पे। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या लिखा है हमने, प्रज्ञान चंद्रमा पर एक दिन अध्ययन करेगा। अब आपको लग रहा होगा एक दिन, लेकिन दोस्तों ये 14 दिन है, ठीक है। पृथ्वी के देखिए अर्थ के 14 दिन है और यहाँ के देखेंगे ये 1 मून डे है, ठीक है, 1 मून डे यानी चंद्रमा के एक दिन पृथ्वी के 14 दिन के बराबर है। तो सही समय देख करके दोस्तों प्रज्ञान ये रोवर लैंडर से उतरेगा और 14 दिन तक वहां पे घूम घूम करके, धीरे धीरे चल करके, तेज चल करके, मिट्टी खोद करके वहां पे पूरी तरह से रिसर्च करेगा, अध्ययन करेगा। और दोस्तों ये किसको देगा, विक्रम को देगा और विक्रम सीधे isro के एजेंसी में भेज देगा, ठीक है, ताकि अच्छे से यहाँ पे पता चल सके। अब आपको दोस्तों पता चल गया होगा कि प्रज्ञान का क्या काम है। एक बार फिर से प्रज्ञान का काम है दोस्तों, वहां पे उतरेगा और वहां पे बड़े ही बाकायदा चलेगा कि भाई चलने लायक है कि नहीं, भाई मानो आएंगे वहां बसेंगे, क्या पता चला वहां पे ये पूरा सामान लाद करके ले जाए, वहां पे चल ही ना पाए तो दिक्कत होगा। तो चलने लायक है कि नहीं, मिट्टी वहां का उर्वरक है कि नहीं, खेती की जा सकती है कि नहीं, वहां पे पानी है कि नहीं, अगर पानी है तो पीने लायक है कि नहीं, हवा का नाइट्रोजन ऑक्सीजन गैसें जितनी होती है वो भी चेक करेगा, मिट्टी में जो कैल्शियम फास्फोरस मैग्नीशियम ये सब पाया जाता है वो भी पूरी तरह से ये प्रज्ञान को ही जिम्मेदारी दी गई है दोस्तों, ये चेक करेगा, ठीक है। अच्छा, प्रज्ञान अकेले है नहीं है दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में बताया था कि ये पूरे 7 मेंबर हैं, ऐसे मान लीजिए 7 पेलोड है, ठीक है।
इसको पेलोड बोला जाता है। कितने पेलोड है टोटल? 7 पेलोड है दोस्तों। लेकिन आप ऐसे समझिए ये 7 दोस्त हैं जो 3 हिस्सों में बांट दिया गया है दोस्तों। 4 हिस्सा बांटा गया है विक्रम में यानी विक्रम की टीम में है, और दो लोग हैं प्रज्ञान के टीम में, ठीक है। यानी 2 लोग पूरी तरह से रिसर्च करेंगे और एक तो इतना खतरनाक है दोस्तों कि चंद्रमा पे जाकर के धरती का रिसर्च करेगा, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि प्रज्ञान का मतलब क्या है, ठीक है। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप कमेंट करें जरूर, कमेंट करके एक पॉइंट तो आपको जरूर लिखना है, भारत माता की जय, chandrayaan-3, अब भारत का मैप भी लगा देना है, ठीक है दोस्तों, ताकि पूरी दुनिया को पता चल सके कि हाँ हम लोग कितने कितने आगे हैं, ठीक। I hope आपको अच्छा लगा है दोस्तों वीडियो, तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को सपोर्ट करें। अगले वीडियो हम लोग फिर मिलते हैं किसी टॉपिक के साथ। धन्यवाद।